लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण के नामांकन का गुरुवार आखिरी दिन है। इस चरण में ताल ठोक रहे कई प्रत्याशी नामांकन करेंगे। राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बेटे vaibhav gehlot भी चुनावी मैदान में हैं। उन्होंने जालोर सिरोही सीट से अपना नामांकन कर दिया। vaibhav gehlot की नामांकन रैली के लिए पिता ashok gehlot, congress के प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा और प्रतिपक्ष के नेता टीकाराम जूली भी पहुंचे। इस बीच सबके जहन में एक सवाल है कि congress के स्टार प्रचारकों में शुमार Sachin Pilot क्या vaibhav gehlot के चुनाव प्रचार में भाग लेंगे? इस बात का खुलासा करते हुए पायलट ने कहा कि चाहे पहले जो कुछ भी हुआ हो, पर वो ashok gehlot के बेटे के लिए प्रचार जरूर करेंगे।
क्या आप vaibhav gehlot के लिए प्रचार करने जाएंगे?
बिल्कुल जाऊंगा, हंड्रेड परसेंट जाऊंगा।
और एक इसी से जुड़ा सवाल, क्या, क्या आपने ashok gehlot को दिल से माफ कर दिया?
पहले भी गया था, पिछली बार भी गया था मैं। यार माफ़ी तो दिल से ही होती है और कहाँ से होती है? <laughs> माफ़, मैंने कहा ना, माफ़ी तो दिल से ही होती है और कहाँ से होती है। और बात माफ़ करने की भी नहीं है। मुझे जब कहा था खड़गे राहुल जी ने कि जो हुआ, जो कहा मेरे बारे में, जो, जिन शब्दों का प्रयोग किया गया, किसी को भी, आप में से किसी को थोड़ा अच्छा लगा सुनने के लिए, लेकिन बावजूद उसके मैंने रिएक्ट नहीं किया क्योंकि मुझे लगा कि उसकी ज़रूरत नहीं है।
Sachin Pilot ने कहा कि उन्होंने कभी ऐसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं किया जो किसी सार्वजनिक शख्सियत के लिए अशोभनीय हों। दरअसल राजस्थान की राजनीति में लंबे समय से ashok gehlot और Sachin Pilot दो खेमों की तरह रहे हैं। यहां तक कि ashok gehlot ने पायलट को निकम्मा और नाकारा भी कह दिया था। हालांकि Sachin Pilot ने कहा कि उकसावे के बावजूद उन्होंने शब्दों की गरिमा बनाए रखी।
मुझे लंबी राजनीति करनी है, मुझे सबको साथ जोड़कर रखना है। किसी ने अगर कुछ गलत किया है तो two wrongs don't make a right. इसलिए मैंने आगे की तरफ देखा, मेरे नेताओं की बात को मैंने सुना और मन से हम सबने मिलकर काम किया। हम लोग मेजॉरिटी नहीं बना पाए, वो अलग बात है, लेकिन अभी चुनाव लोकसभा के आ रहे हैं और vaibhav gehlot के पिछली बार जब मैं अध्यक्ष था पार्टी का, लोकसभा का टिकट, अ, हमने दिल्ली से करवा के लेकर गए, मैंने नामांकन उनका करवाया, चुनाव नहीं जीत पाए लेकिन मैंने प्रचार किया था। इस बार वो अलग जगह चुनाव लड़ रहे हैं, वो सीट बदल ली उन्होंने, इस बार जालोर से चुनाव लड़ रहे हैं, तो वहाँ क्या मैं बिल्कुल प्रचार करूँगा उनके लिए।
राजस्थान में जालौर सिरोही लोकसभा सीट पर congress और बीजेपी के बीच कड़ा मुकाबला देखने को मिल रहा है। यहां congress की ओर से जहां vaibhav gehlot चुनावी मैदान में हैं, तो वहीं बीजेपी ने लुम्बाराम चौधरी को टिकट दिया है। ashok gehlot के बेटे को हराने के लिए बीजेपी ने भी पूरी ताकत झोंक रखी है। पिछली बार यानी 2019 के लोकसभा चुनाव में भी बीजेपी ने जोधपुर सीट पर vaibhav gehlot को शिकस्त दी थी। इस बार congress ने वैभव की सीट बदलकर उन्हें जालौर सिरोही सीट से टिकट दिया है। chunav aaj tak।